नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, दीपावली के दिन जरूर खरीदें या दस रुपए की चीज, आपके जीवन काल में पैसों की कभी कमी नहीं होगी। पैसा बिल्कुल चुंबक की तरह खींची चली आएगी। जी हाँ दोस्तों, यह दस रुपया क्या चीज दीपावली के दिन आप सभी के लिए हीरा से भी कीमती रहने वाले हैं। इनके आपके घर में आ जाने से आपके घर में धन धान में बढ़ोतरी होगी, सभी प्रकार की समस्या का अंत होगा और धन से जुड़ी जो भी आपके कार्य संपन्न नहीं हो पा रहे हैं तो दोस्तों वे सभी संपन्न होने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों इनके आ जाने से आपके घर में धन जो है कि चुंबक की तरह खींची चली आएगी। तो दोस्तों आज की यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाले हैं, आप इन्हें बिल्कुल ही मिस ना करें और शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में आप सभी महत्वपूर्ण जानकारी को जानेंगे कि दीपावली के दिन यह कौन सी एक चीज़ है जो कि दोस्तों यह आपको लाने से धन आपके घर में चुंबक की तरह खींची चली आएगी। और साथ ही साथ दोस्तों आपको बताने वाले हैं कि यह दस रुपए के छोटी सी चीज आपके घर आ जाने से आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में, प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या सुधार, क्या-क्या चमत्कार होने लगेंगे। इसलिए दोस्तों वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें। उससे पहले दोस्तों जो व्यक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय माँ लक्ष्मी लिखेंगे, दोस्तों माँ लक्ष्मी जी की सीधा आशीर्वाद पाएंगे। तो दोस्तों जरूर लिखें। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें। तो आइए दोस्तों बात करते हैं। दोस्तों आप जानते ही होंगे कि हिंदू धर्म में हर त्योहार का अपना महत्व होता है, लेकिन दिवाली का बात ही अलग है। दिवाली आते ही लोगों की खरीदारी शुरू हो जाती है, बाजारों का रौनक लोगों को अपनी ओर आकर्षित करने लगती है। दिवाली सिर्फ एक दिन का त्योहार नहीं है, धनतेरस से शुरू होकर ये पर्व भैया दूज तक चलता है। ये भारतीय संस्कृति की सबसे लोकप्रिय त्योहारों में से एक है। हर त्योहार के साथ कई परंपराएं भी जुड़ी होती है। दोस्तों दिवाली से एक दिन पहले धनतेरस मनाया जाता है। इस दिन सोना, चांदी, बर्तन आदि खरीदना विशेष महत्व है। ऐसी मान्यता है कि इसे धन की देवता कुबेर प्रसन्न होते हैं और हम पर धन बरसाते हैं। तो दोस्तों अगर आपने सोना चांदी नहीं खरीदा है तो ये दस रुपए की चीज दिवाली के दिन जरूर खरीदिएगा। माता रानी का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा। इस वीडियो को जरा सा भी हल्के में मत लीजिएगा। दोस्तों आप जानते हैं कि हमारे देश में बहुत ही महंगाई छाई हुई है। साथ ही बढ़ते हुए महंगाई के कारण बहुत सारे लोग महंगा सामान नहीं खरीद पाते। परंतु दोस्तों ऐसा नहीं है कि आपने महंगी महंगी सामान नहीं खरीदी तो माता रानी आपके घर में नहीं आएंगे। माता रानी आपके मन के श्रद्धा देखती है। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों दिवाली के दिन मात्र दस रुपये की ये चीज अपने घर ले आए दोस्तों, पूरे साल माता रानी का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों सबसे पहले आप सभी को क्या लाना है तो दोस्तों आपके लक्ष्मी जी के चरण चिन्ह लेकर आने हैं। अब ये मत समझिएगा कि ये कोई छोटी मोटी चीज है। जी नहीं दोस्तों, आप भले ही दस रुपए के माता के चिन्ह बाजार से लेकर आइएगा, परंतु दोस्तों यही आपको करोड़ों का मालिक बना देगा।
और दोस्तों ध्यान रखिए कि जब आप लगा रहे हैं घर पर तो दोस्तों इनका जो मुंह है वो अंदर की साइड होनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, जब हम माता रानी को अंदर बुला रहे हैं तो जो माता की चरण होंगे वह अंदर की दिशा में होनी चाहिए। परंतु दोस्तों बहुत सी लोग यह अनजान की तरह जैसे ही तैसे लगा देते हैं, जिसके कारण दोस्तों माता रानी रूठ जाती है। इसलिए दोस्तों यह आप गलती से भी ना करें, इसे आप ध्यानपूर्वक माता रानी के चरण हमेशा अंदर की ही तरह रखें। जी हाँ दोस्तों, इससे दोस्तों आपके घर में बहुत ही ज़्यादा धन की बरकत होगी। अगर आप चाहें तो दोस्तों इसे आप अपने घर की तिजोरी में भी रख सकते हैं, या फिर दोस्तों आप जहां पर सोने चांदी रखते हैं वहां पर भी रख सकते हैं, जिसके कारण दोस्तों आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं होगी। आगे दोस्तों जो चीज़ हम आपको बताने वाले हैं वह भी दोस्तों बहुत ही सस्ते हैं, आप दिवाली के दिन ला सकती हैं। और दोस्तों यह जो सामग्री है एक वरदान साबित हो सकती है। यह सामग्री माता को बड़ी ही प्रिय है। उसका दोस्तों नाम है कमल का गट्टा। जी हाँ दोस्तों, देवी लक्ष्मी माँ को कमल का फूल बहुत ही प्रिय है। कमल के पौधे से कमल गट्टा भी निकलता है, इसकी माला बनाई जाती है। आप सभी ने देखा है कि ये माला देवी माँ लक्ष्मी को विशेष रूप से अर्पित की जाती है। दोस्तों धनतेरस और माँ लक्ष्मी की पूजा के दिन इसे घर लाने से और पूजा स्थान पर रखने से माँ लक्ष्मी सालों भर धन की बरसात करती है। और दोस्तों आपके आने वाले जीवन काल में कभी भी किसी प्रकार की कष्ट नहीं होगी। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों अगली वस्तु यह है झाड़ू। जी हाँ दोस्तों, धनतेरस के दिन झाड़ू खरीदने से आर्थिक संपदा बढ़ती है, लेकिन इस दिन यूं ही कोई भी झाड़ू ना खरीद लाएं। इस दिन केवल और केवल सीख या फूल वाली झाड़ू ही खरीदें। नई झाड़ू को किचन या बेडरूम के अंदर ना रखें, इसे पलंग के नीचे या पैसों की अलमारी के आसपास ना रखें। जी हाँ दोस्तों, जी हाँ दोस्तों, झाड़ू खरीदते वक्त ध्यान रखें कि वो पतली या मुरझाई सी ना हो, उसकी तिलियां अच्छी कंडीशन में होनी चाहिए और ये जितनी ज़्यादा घनी होगी उतना अच्छा होगा। इसकी तिलियां टूटी हुई ना हो, इसकी तिलियां साफ सुथरी और मजबूत होनी चाहिए। और दोस्तों अगला है दक्षिणावर्ती शंख। जी हाँ दोस्तों, यह शंख बहुत ही सुंदर है। दक्षिणावर्ती शंख घर में रखने से बहुत ही शुभ माना जाता है। हमारे धर्म ग्रंथों में दक्षिणावर्ती शंख के अनेकों प्रकार से चमत्कारी वर्णन मिलते हैं। दक्षिणावर्ती शंख का घर में होना बहुत ही शुभ माना जाता है। यह आध्यात्मिक दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है और वास्तु के हिसाब से भी माना जाता है कि दोस्तों यह शंख को घर में रखने से पॉजिटिव एनर्जी आती है। शंख को आकृति के आधार पर तीन श्रेणियों में रखा गया है। दक्षिणावर्ती शंख अर्थात दाएं हाथ से पकड़े जाने वाला, वामावर्ती अर्थात बाएं हाथ से पकड़े जाने वाला और मध्यावर्ती अर्थात बीच में खुले मुंह वाला शंख। इन तीनों में से सबसे दुर्लभ दक्षिणावर्ती शंख माना जाता है। ये दोस्तों घर में रहने से बहुत ही धन धान में वृद्धि होती है।
दोस्तों, अगला पॉइंट बहुत ही जबरदस्त है। जी हाँ दोस्तों, वो है कुबेर देव की मूर्ति। जी हाँ दोस्तों, भगवान कुबेर देव को धन के देवता माने जाते हैं। ये ऋषि विश्वा के पुत्र हैं और रावण के सौतेले भाई। रावण से पहले सोने के लंका पर इन्हीं का वास था। धनतेरस या दीपावली के दिन अगर आप इन्हें प्रतिभा को ले आते हैं तो दोस्तों आपके घर में सुख समृद्धि आने लगेगी। आप खुद महसूस करेंगे कि आपकी जिंदगी बदलाव होने लगा है, किस्मत चमकने लगा है और जो सोचा था वह पूरा होने लगा है। साथ ही दोस्तों, दीपावली के दिन घर में मोर पंख को लाना मत भूलिएगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके घर में मोर पंख है तो दोस्तों आपके घर में कोई भी बुरी शक्तियां प्रवेश नहीं कर पाती है। यह घर में नकारात्मक ऊर्जा को दूर करके सकारात्मक ऊर्जा को बढ़ावा देता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार मोर पंख को घर में रखने से आपके घर के सारे दोष दूर होते हैं। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों अब आपके जीवन में, पारिवारिक जीवन में, घर के माहौल में बड़े बड़े चमत्कार माँ लक्ष्मी करने वाले हैं। आपके जो भी पिछले समय में कार्य अटके हुए थे वह काफी प्रयास के बावजूद भी पूरा नहीं हो पा रहा था, तो दोस्तों अब वह चुटकियों में संपन्न होते हुए आप अपनी आंखों से देखोगे। जी हाँ दोस्तों, आपके परिवार में भी खुशियां बढ़ने लगेंगे, सभी कार्य एक के बाद एक पूरा होने लगेंगे। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाय बताने वाले हैं जो कि दोस्तों यह करेंगे तो दोस्तों आपके आने वाले जीवन में कोई भी समस्या, कोई भी कष्ट नहीं होंगे। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों दीपावली में माँ लक्ष्मी को पूजा में ग्यारह अभिमंत्रित पीली कोड़ियाँ अर्पण करें। इसके अगले दिन लाल कपड़े में बांधकर अपने गले या तिजोरी में रखें। ऐसा करने से दोस्तों धन की वृद्धि होगी। दीपावली के दिन भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी के मंदिर जाएं और माँ लक्ष्मी को लाल रंग के वस्त्र अर्पित करें। दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बता दिए कि मात्र दस रुपये की चीज या आपको घर ले आने से दोस्तों आपके घर में धन धान्य की कभी कमी नहीं होगी। आपके घर में सुख समृद्धि हमेशा बढ़ी रहेगी। दोस्तों यह दस रुपये की चीज आपके घर में धन खींचने की चुंबक है। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो आप सभी को अच्छी लगी हो तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य करें और दोस्तों सच्चे मन से लिख दें जय माँ लक्ष्मी। दोस्तों माँ लक्ष्मी जी की आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होते रहेगा। धन्यवाद।